नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया नियूस 28 में आई ये बात करते हैं बिहार की कुछ खास खबरों की बिहार के भोशपुर में डॉक्टर की लापरवाई से बच्ची की मौत इस्थानी सदर अस्पताल आये दिन चिकिस्सा में लापरवाई को लेकर सुर्ख्यों में रहता है बेसे ही ये घटना बीपी रात लगबख 9 बज़े सामने आई है चांडी ठाना चेतर के सलेम पूर गाउन निवासी भूला शाह सदर अस्पताल की चिकिस्सक वा चिकिस्सक क पर अपनी बेटी के ईलाज में लापरवाई का आरुप लगाया है उन्होंने कहा कि मैं अपनी बेटी को लगबख 9-8 बज़े इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया था उन्होंने कहा कि मेरी बेटी को सामने काट लिया था जब में वहां के चिकिसक को दिखाया तो उन्होंने उसका इलाज तो किया लेकिन इलाज के तुरंट बाद घर जाने को कह दिया जब ये लोग घर ले गए तो एक घंटे के बाद उसकी मौत हो गई जबकि साप काटने के बाद उस बच्ची को दो तिन घंटे देख रेक में रखना चाहिए था ना ही उसका खून का नमूना ही लिया गया साप ने काटा है या नहीं इस संदर्व में शेहर के चिकिसक डक्टर सूरे कांत निराला ने पूछा गया तो उन्होंने बताया कि साप काटे हुए मरीश को लगबक 24 घंटे अपने देख रेक में रखना चाहिए साप का जहर कभी भी मरीश पर अपना असर दिखा सकता है इदर इस घटना के बाद मृतक के परिवार वालों ने शब को लेकर आज अस्पताल में होहला भी किया जिसके बाद नगर थाना पुलिस ने शब को जबत कर उसका पोस्माटम सदर अस्पताल में करवाया परिवार वालों ने नैग जाश करने की मांग भी कर रहे हैं तो नियमतर अगर वो काल आती है तो 24 वर तो साइंस इंटम चाहे के लिए अगर नहीं है तब हम उन्हें तो भरतिया नहीं तो परिश्या नाम डोक्र सुने कान्थ तो हम आख पर पघे गया था पापापापाव में साब कट गया वहाँ संग जाते हुँते थोड़ा देखाने लिया अस्पताल में कबला आए थे आठव होजे रात में डोक्टर साब इलाज किये नहीं रिलाज किये अच्छा उसके बार मारडम वा दवाई सूई दिये और उ तो फिर फिर सुवा हम लोग देखे न अच्छी करने लगा ना तम दूसरा बिले अपना देखाने के लिए अपना ले गया तुछ आप अपना डेट खा गया तब यहाप अले आए थे लड़की का आप कौन है अपना लड़की के पापा है क्या नम हो आपका बहुला साव गा सलेंट